बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब खैर आफियत से होंगे, ठीक होंगे। डियर स्टूडेंट्स, हमने एक टॉपिक स्टार्ट किया हुआ है, उसका नाम है rectification of Errors. बेटा हमने rectification of Error का एक कॉम्प्रिहेंसिव इंट्रोडक्शन पढ़ा, फिर हमने उससे कुछ कुछ क्वेश्चंस भी किए। तो प्यारे बच्चों, आज हम question No 9 और question No 10 करने लगे हैं। क्वेश्चन को स्टार्ट करने से पहले आप तमाम स्टूडेंट्स से एक गुजारिश है कि जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे और आप इससे इस्तिफ़ादा हासिल करते रहें। हम अपना टाइम वेस्ट किए बगैर question No 9 स्टार्ट करें। बेटा हम आज जो क्वेश्चन कर रहे हैं वो question No 9 है। question No 9 बेटा रीड करने लगा हूँ। कहता है the following errors were found from the books of firm, pass the necessary entries to rectify them. कहता है ये फॉलोइंग Errors हैं जो एक फर्म की बुक से हमने फाइंड किए हैं, आपने इनको रेक्टिफाई करना है, इनको ठीक करना है। ट्रांजैक्शन नंबर 1 में कहा जा रहा है rupees eight thousand paid for wages to workman for making showcase. कहते हैं जी आपने शोकेस बनवाया, शोकेस बनवाने के लिए आपने आठ हज़ार रुपया वेजेस अदा किए हैं। Had been charge to wages account. बेटा मैंने आपको हर क्वेश्चन में यही बताया है कि हर ट्रांजैक्शन के दो हिस्से होते हैं, पहला हिस्सा ठीक होता है, दूसरा हिस्से में हमेशा एरर मौजूद होता है। और आपको पता कैसे चलता है कि दूसरा हिस्सा कहाँ से स्टार्ट हो रहा है? जहाँ से had been, have been, wrongly debited, wrongly credited, was, were, इस तरह के वर्ड स्टार्ट हो जाए तो बेटा इससे जो अगला हिस्सा होता है वो आपके पास एरर वाला हिस्सा होता है, दूसरा पार्ट होता है। तो कहते हैं जी rupees eight thousand paid for wages to workman for making showcase. बेटा शोकेस आपका फर्नीचर एंड फिक्सचर में आता है। कहता है जी आपने फर्नीचर बनवाया, तो बेटा फर्नीचर आपका फिक्स एसेट है। एसेट्स को बनवाने के ऊपर जितने भी अखराजात आते हैं हम उसको एसेट्स की वैल्यू के अंदर ऐड करते हैं। तो बेटा एंट्री हमारे पास बनती थी फर्नीचर का जो अकाउंट है उसको बेटा हम क्या करेंगे, डेबिट कर देंगे, और हमने अखराजात पे किए हैं तो कैश का जो अकाउंट है हम उसको क्या कर देंगे, क्रेडिट कर देंगे। बेटा जो करेक्ट एंट्री थी वो ये पास होनी चाहिए थी और एंट्री बनती भी करेक्ट यही थी। अब उसने किया क्या है, कहता उसने किया ये है had been charge to wages account. उसने क्या किया, वेजेस का अकाउंट डेबिट कर दिया और कैश का जो अकाउंट है उसने क्रेडिट कर दिया रुपीज एट थाउजेंड के साथ।
बेटा अगर हम थोड़ा सा गौर करें, थोड़ा सा एनालिसिस करें, तो अगर हमने करेक्ट एंट्री पास किया तो करेक्ट एंट्री में कैश क्रेडिट है, अगर हमने रॉन्ग एंट्री पास किया तो रॉन्ग एंट्री में भी कैश अकाउंट क्रेडिट है। तो हम अब इसको रेक्टिफाई करेंगे। मैंने आपको एक असूल बताया हुआ है कि जिस अकाउंट में मसला नहीं होता उसको हम वैसे का वैसे ही लिख देते हैं। तो बेटा फर्नीचर का जो अकाउंट है वो वैसे का वैसे ही आपके पास आ जाएगा, आठ हज़ार रुपये से डेबिट। और मसला किस में है, वेजेस में, उसने वेजेस को गलत डेबिट किया है, तो आप ठीक करने के लिए क्या कर देंगे, वेजेस का अकाउंट क्रेडिट एट थाउजेंड रुपीज़ के साथ। तो बेटा हम एंट्री पास करने के बाद नरेशन लिखेंगे wages account wrongly debited but now rectified. अब ट्रांजैक्शन नंबर टू में कहा जा रहा है a sale of rupees eighteen thousand has been pass through the purchase book. कहते हैं आपने सेल की है मगर आपने उसको किस में पास कर दिया, परचेज बुक में। The customer account has however been correctly debited. बेटा एंट्री जो होती है वो एंट्री पास होनी चाहिए थी डेटर्स का अकाउंट डेबिट और सेल्स का जो अकाउंट है वो क्रेडिट, अमाउंट आती है अट्ठारह हजार रुपया। एंट्री जो करेक्ट बनती है बेटा वो ये बनती है और यही एंट्री पास होनी चाहिए थी। कहता है आपने इसको परचेज बुक के अंदर रिकॉर्ड कर दिया और एक कंडीशन साथ उसने लगा दिया कि कस्टमर का अकाउंट बिल्कुल ठीक डेबिट है। इसका मतलब है कस्टमर उसने डेबिट कर दिया है, जब वो परचेजेज में रिकॉर्ड करने लगा तो उसने क्या किया हुआ, परचेजेस का अकाउंट डेबिट कर दिया हुआ, क्योंकि परचेजेस हमेशा डेबिट होती है अट्ठारह हज़ार रुपये के साथ, क्योंकि उसने कंडीशन लगाई है कस्टमर का अकाउंट बिल्कुल ठीक डेबिट है, कस्टमर में मसला नहीं आया। तो बेटा इसका मतलब जब कस्टमर का अकाउंट बिल्कुल ठीक डेबिट है तो हम कस्टमर को रिकॉर्ड नहीं करेंगे। हम करेंगे क्या, सेल्स में मसला नहीं है, परचेजेज में मसला है। सेल्स को क्रेडिट होना चाहिए था बेटा, हम सेल्स को क्या कर देंगे, क्रेडिट। उसने परचेजेस को गलत डेबिट किया, हम ठीक करने के लिए परचेजेस को बेटा क्या करेंगे, परचेजेस का अकाउंट भी क्रेडिट। अब जिसके मुखालफ में कोई चीज़ नहीं आती या कोई अकाउंट नहीं आता तो उसके मुखालफ में जो अकाउंट आता है बेटा वो अकाउंट आता है सस्पेंस का अकाउंट थर्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ के साथ। देखिए सेल को क्रेडिट होना चाहिए था, हमने कर दिया। उसने परचेजेस को गलत डेबिट किया, ठीक करने के लिए हम क्या कर देंगे, क्रेडिट। और इन दोनों, ये दोनों अकाउंट क्रेडिट हो रहे हैं, डेबिट कोई भी नहीं हो रहा, तो इसके मुखालफ में जो आएगा वो आएगा डेबिट। बेटा अठारह हज़ार जमा अठारह हज़ार हमारे पास आएगा छत्तीस हज़ार रुपया सस्पेंस के अकाउंट में। ये थी transaction number two. Transaction number three में हमें क्या कहा जा रहा है, कहते हैं जी a sale of rupees forty five hundred to Kabir brothers. बेटा एंट्री पास होनी चाहिए थी कबीर ब्रदर्स का जो अकाउंट है उसको डेबिट फोर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ के साथ, और हमने सेल की है और सेल्स का जो अकाउंट है वो फोर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ के साथ क्रेडिट। एंट्री बेटा जो करेक्ट है वो ये बनती है। कहता उसने किया क्या है, उसने कर ये दिया है Was credit to their account, उसने कबीर का ही जो अकाउंट है उसको ही 4500 रुपीज़ के साथ क्रेडिट कर दिया। उसने कंडीशन लगाई है कि ये सिंगल अकाउंट का एरर है, यानी कि कबीर के अकाउंट की सिर्फ उसने बात की है। इसका मतलब है सेल्स के अंदर कोई मसला मौजूद नहीं है। देखिए जी, सेल में कोई मसला नहीं, कबीर को डेबिट होना चाहिए था, कबीर को क्या कर दिया क्रेडिट। तो हम ठीक करने के लिए क्या करेंगे, कबीर का अकाउंट डेबिट और क्रेडिट क्या हो जाएगा सस्पेंस अकाउंट, क्योंकि सिंगल अकाउंट का एरर है तो इसमें मोस्टली जो हमारे पास आता है वो सस्पेंस अकाउंट लाजमी इन्वॉल्व होता है। तो अमाउंट बेटा हम डबल लिखेंगे। डबल क्यों लिखेंगे, इस तरह की ट्रांजैक्शन मैं आपको पहले भी समझा चुका हूँ, दोबारा समझा रहा हूँ बेटा। ये 4500 रुपीज़ ये वाले हैं जो डेबिट होने चाहिए थे, और ये 4500 रुपीज़ ये वाले हैं जो उसने गलत क्रेडिट किए हैं, हमने ठीक करने के लिए डेबिट किया। तो इन दोनों को जमा करेंगे तो 9000 रुपये आ जाएगा। अब नरेशन लिखेंगे Kabir account wrongly credited but now rectified. और दूसरा तरीका मैंने आपको इसका ये बताया हुआ है कि अगर सेम अकाउंट डेबिट हो रहा है, उसको गलती से कर दिया गया है क्रेडिट, तो आप ठीक करने के लिए डेबिट करेंगे डबल अमाउंट के साथ। अगर सेम अकाउंट, अगर कोई अकाउंट क्रेडिट हो रहा है और उसी अकाउंट को डेबिट कर दिया गया है तो आप सही करने के लिए करेंगे क्रेडिट डबल अमाउंट के साथ। तो हमारे इस केस में क्या हो रहा है, कबीर ब्रदर्स का जो अकाउंट है वो डेबिट हो रहा है, उसने किया है क्रेडिट, तो हम ठीक करने के लिए क्या करेंगे, उसको डेबिट डबल अमाउंट के साथ। ट्रांजेक्शन नंबर 4 पे आता है, कहते हैं rupees three thousand, rupees thirty, thirty thousand paid for the purchase of motorcycle for a partner. उसने अपने पार्टनर के लिए मोटरसाइकिल खरीदी है, तो बेटा ये पर्सनल यूज़ है, बिजनेस का यूज़ नहीं है। तो हम करेंगे जी ड्राइंग्स जो हुई है उसको हम कर देंगे डेबिट, और कैश का जो अकाउंट है उसको हम कर देंगे क्रेडिट। एंट्री बेटा ये पास होनी चाहिए थी 30,000 रुपये के साथ, ये डेबिट है और 30,000 रुपये के साथ ही ये कैश क्रेडिट है। कहते हैं जी had been charge to the miscellaneous expenses account. उसने किसको चार्ज कर दिया, मिसलिनियस एक्सपेंसेस, यानी कि एक्सपेंसेस है उसने उसको डेबिट कर दिया। ड्राइंग्स का उसने किया है जी मिसलिनियस एक्सपेंसेस का अकाउंट डेबिट और कैश का अकाउंट उसने कर दिया है क्रेडिट थर्टी थाउजेंड रुपीज़ के साथ। बेटा अगर आप थोड़ा सा गौर करें, एनालिसिस करें आप, तो आपने अगर करेक्ट एंट्री पास की है तो कैश का अकाउंट क्रेडिट है, आपने अगर रॉन्ग एंट्री पास किया तो कैश का अकाउंट क्रेडिट है। इसका मतलब है कैश में किसी किस्म का मसला मौजूद नहीं है। मसला किसमें मौजूद है, डेबिट होना चाहिए था ड्राइंग्स को, तो हम क्या कर देंगे जी, ड्राइंग्स का अकाउंट हम डेबिट कर देंगे क्योंकि उसने डेबिट नहीं किया हुआ। उसके बाद मिसलिनियस एक्सपेंसेस का अकाउंट उसने गलत डेबिट किया, हम इसको ठीक करने के लिए क्या कर देंगे, मिसलिनियस जो एक्सपेंसेस हैं उनको हम क्रेडिट कर देंगे।
रुपीज थर्टी थाउजेंड के साथ। तो बेटा आप नरेशन लिखेंगे miscellaneous expenses account wrongly debited but now rectified. Last transaction है क्वेश्चन नंबर 9, कहते हैं a purchase of rupees six ninety six had been debited to supplier account as rupees six thirty two, the supplier was server. बेटा कहता है आपने परचेजेस की है, जब आप परचेजेस करते हैं तो आप एंट्री पास करते हैं, परचेजेस का जो अकाउंट है उसको बेटा आप डेबिट कर देते हैं और जिससे चीज़ें परचेज की हैं उसको आप कर देते हैं क्रेडिट। तो पर, जिससे हमने चीज़ें परचेज की है वो हमारा सप्लायर है, वो सर्वर है, सर्वर्स को क्रेडिट होना चाहिए था। एंट्री ये पास होती थी परचेजेस का अकाउंट डेबिट और सर्वर का अकाउंट क्रेडिट 696 के साथ। <clears throat> कहते हैं जी उसने किसको डेबिट कर दिया, सर्वर के अकाउंट को डेबिट कर दिया, उसने ये गलती की है और किया भी 632 के साथ है। क्या उसने सिंपल कंडीशन नीचे लगा दी है कि उसने सर्वर का जो अकाउंट है वो कर दिया है डेबिट और सर्वर कौन है, सप्लायर है, और सप्लायर का नाम उसने सर्वर बताया। इसका मतलब है परचेजेस में किसी किस्म का कोई मसला मौजूद नहीं है। तो बेटा देखें सर्वर को होना चाहिए था क्रेडिट, उसने क्या किया है डेबिट। सेम ये एंट्री नंबर 3 वाला केस आ गया, सर्वर को क्रेडिट होना चाहिए था, उसने क्या किया है डेबिट। तो हम ठीक करने के लिए सबसे पहले सर्वर को क्या करेंगे, सर्वर का जो अकाउंट है वो हो जाएगा क्रेडिट और इसके मुखालफ में कोई अकाउंट नहीं आता, तो जिसके मुखालफ में कोई अकाउंट ना है उसके मुखालफ में क्या रहेगा, सस्पेंस का अकाउंट। देखिए जी सस्पेंस का अकाउंट हम कर देंगे डेबिट। हम अमाउंट क्या लिखेंगे, 696 प्लस 632, तो ये हमारे पास आ जाएगा एक हज़ार तीन सौ अट्ठाईस रुपये। ये हमने क्या किया है, एरर ठीक किया है। हम लिखेंगे जी server account wrongly debited but now rectified. बेटा ये था question No 9। अब हम चलते हैं question No 10 की तरफ। देखिए जी question No 10 हम पढ़ने लगे हैं। question No 10 में हमें क्या कहा जा रहा है, हम इसको डिटेल के साथ डिस्कस करते हैं। <coughs> देखिए जी question No 10 कहते हैं जी रेक्टिफाई द फॉलोइंग Errors. आपने जो Errors आपको बताए गए हैं आपने उनको क्या करना है, रेक्टिफाई करना है। सॉरी जी, हम वापस आगे बेटा question No 10 की तरफ। कहते हैं जी रेक्टिफाई द फॉलोइंग Errors. हम क्या करने लगे हैं, Errors को रेक्टिफाई करने लगे हैं। कहते हैं रुपीज 840 as bad debts as a debit balance in Amjad account are written off as bad debts. कहते हैं अमजद का जो अकाउंट है वो बैड डेट्स की वजह से रिटर्न ऑफ है। तो बेटा जब आप बैड डेट्स की एंट्री पास करते हैं तो आप एंट्री पास करते हैं बैड डेट्स का अकाउंट डेबिट और आपका जो डेटर होता है उसको आप कर देते हैं क्रेडिट। अमाउंट लिखनी है आठ सौ चालीस रुपये। बेटा एंट्री जो आपकी करेक्ट एंट्री बनती है वो आपकी ये बनती है। कहते हैं recorded in Amjad account only. आपने क्या किया है, अमजद का जो अकाउंट है जस्ट उसको 840 के साथ क्रेडिट किया है, आपने बैड डेट्स के अंदर रिकॉर्डिंग नहीं की, आपने बैड डेट्स को रिकॉर्ड नहीं किया हुआ। बेटा जब आपने बैड डेट्स को रिकॉर्ड नहीं किया तो बैड डेट्स को हम रिकॉर्ड कर देंगे। इसका मतलब है अमजद में किसी किस्म का मसला नहीं है, मसला किसमें है, बैड डेट्स के। हम क्या करेंगे जी, बैड डेट्स को डेबिट होना चाहिए तो उसने नहीं किया, हमने बैड डेट्स को डेबिट किया और इसके मुखालिफ में कोई अकाउंट नहीं, तो इसके मुखालिफ में कौन सा अकाउंट आ जाएगा, सस्पेंस का अकाउंट। और अमाउंट हमारे पास जो बनती है वो आठ सौ चालीस रुपये बनती है। बेटा हम नरेशन क्या लिखेंगे, bad debts account not recorded but now rectified. कि बैड डेट्स का जो अकाउंट है उसको रिकॉर्ड नहीं था किया गया, हमने उसको रिकॉर्ड करके रेक्टिफाई कर दिया है। हम चलते हैं ट्रांजैक्शन नंबर टू की तरफ। कहता है rupees two thousand paid for college fees of proprietor's son. Proprietors ने अपने बेटे की कॉलेज की फीस अदा की है, तो बेटा ये हमारी ड्राइंग्स कहलाएगी। तो एंट्री पास होनी चाहिए थी जी ड्राइंग्स अकाउंट डेबिट और कैश का जो बेटा अकाउंट है वो क्रेडिट। अमाउंट आनी चाहिए थी रुपीज टू थाउजेंड, दो हजार रुपया। ये आपका ट्रांजैक्शन ये बनती है। कहते हैं जी were charge the trade expenses account. उसने क्या किया है, ट्रेड एक्सपेंसेस का जो अकाउंट है उसने उसको डेबिट कर दिया है और कैश का जो अकाउंट है उसने क्या किया है, क्रेडिट रुपीज टू थाउजेंड के साथ। बेटा अगर आप देखें हमने जो ठीक एंट्री पास होनी चाहिए थी वो एंट्री पास की तो कैश का अकाउंट क्रेडिट है, गलत एंट्री पास की तो कैश का अकाउंट क्रेडिट है। इसका मतलब है कैश में मसला नहीं है। डेबिट किसको होना चाहिए था, ड्राइंग्स को। तो हमने क्या किया, ड्राइंग्स का अकाउंट डेबिट टू थाउजेंड से, उसने ट्रेड एक्सपेंसेस का अकाउंट गलत डेबिट किया। हम ठीक करने के लिए बेटा ट्रेड एक्सपेंसेस का जो अकाउंट है उसको हम क्या कर देंगे टू थाउजेंड के साथ क्रेडिट, और हम नरेशन लिखेंगे trade expenses wrongly debited but now rectified. आ जाए जी ट्रांजैक्शन नंबर थ्री की तरफ। कहते हैं जी bad debts recovered rupees five hundred from Arshad were credited to his account. बेटा जब आपके बैड डेट्स रिकवर्ड होते हैं ना तो आप एंट्री पास करते हैं कैश का अकाउंट डेबिट और बैड डेट्स रिकवर्ड क्रेडिट, ये आप एंट्री पास करते हैं। अमाउंट आती है फाइव हंड्रेड डेबिट पे ही फाइव हंड्रेड क्रेडिट पे। एंट्री जो हमारी बनती थी वो ये बनती थी। कहते हैं were credited to his account. उसने क्या किया है, उसने कैश को डेबिट किया है और अरशद का जो अकाउंट है उसने क्या कर दिया, अरशद के अकाउंट को क्रेडिट कर दिया। उसने ये गलती की है। बेटा देखें, अगर हम देखें तो अगर हम ठीक एंट्री पास कर रहे हैं तो कैश डेबिट, गलत एंट्री पास कर रहे हैं तो कैश डेबिट है, कैश में मसला नहीं है। मसला किसमें है, अरशद में। उसने अरशद को गलत डेबिट किया, सॉरी क्रेडिट किया। हम ठीक करने के लिए क्या कर देंगे, अरशद का अकाउंट डेबिट 500 से और बैड डेट्स रिकवर का अकाउंट क्रेडिट होना चाहिए था, उसने नहीं किया, तो हम क्या कर देंगे जी, bad debts recovered credit 500 rupees के साथ। बेटा ये एंट्री रेक्टिफाइंग एंट्री बनती है। तो आप निशान के लिखेंगे Arshad account wrongly debited but now rectified. आ जाए जी ट्रांजैक्शन नंबर 4 की तरफ। कहता है अ रिसीट ऑफ रुपीज 350 फ्रॉम सईद एंड कंपनी। आपने सईद एंड कंपनी से कुछ पैसे वसूल किए हैं, तो बेटा एंट्री जो बनती है वो बनती है cash account debit, Saeed and company का जो अकाउंट है वो क्रेडिट 3500 रुपीज के साथ। बेटा करेक्ट एंट्री आपकी ये पास होती है। कहते हैं जी was credited to their account as rupees 5300। उसने जो उसका अकाउंट रिकॉर्ड किया है वो क्रेडिट ही किया है। उसने किया क्या है, कैश का अकाउंट डेबिट कर दिया और सईद का जो अकाउंट है उसने क्रेडिट ही किया। इसको 3500 से लिखा है, इसको 5300 के साथ लिख दिया। एंट्री उसने ठीक पास किया, मगर जब उसने अमाउंट लिखी है तो उसने क्या कर दिया, गलत कर दिया। देखिए जी बेटा अगर हम देखें तो कैश का अकाउंट यहाँ भी ठीक है, कैश का अकाउंट यहाँ भी ठीक है, कैश में तो मसला है ही नहीं। सईद को क्रेडिट होना चाहिए था 3500 से, उसने क्रेडिट ही किया कितने से, 5300 से। हम ये कह सकते हैं कि उसने सईद का जो अकाउंट है वो ओवरकास्ट कर दिया। तो बेटा हमने ओवरकास्ट का रूल पढ़ा हुआ है कि अगर कोई अकाउंट डेबिट हो रहा है तो उसको क्रेडिट कर देंगे, क्रेडिट और उसको डेबिट कर देंगे। सईद का अकाउंट हमारे पास क्रेडिट हो रहा है, इसको हम ठीक करने के लिए क्या करेंगे जी, Saeed and company account debit और इसके मुखालफ में क्या आ जाएगा, सस्पेंस का अकाउंट। अमाउंट कैसे लिखेंगे जी, 5300 में से माइनस कर देंगे 3500। बेटा जब हम माइनस करेंगे तो हमारे पास रिमेनिंग अमाउंट रह जाएगी 1800 रुपया। 1800 रुपये के साथ हमने जो सईद का अकाउंट है वो ज़्यादा लिखा था, अब हमने इसको ठीक कर दिया। अब लिखेंगे जी Saeed and company account recorded overcast but now rectified. Last entry कहता है जी sales return of rupees 500 और taken into stock but no entry was pass in the books. बेटा आपने सेल्स रिटर्न आपको हुई है, आपने उसकी एंट्री पास नहीं की, तो बेटा सेल्स रिटर्न की एंट्री क्या होती है, अगर सेल क्रेडिट होती है सिंपल और सेल्स रिटर्न क्या होती है डेबिट, तो अब करेंगे जी सेल्स रिटर्न का अकाउंट डेबिट कितने से? 500 के साथ। और चीज़ें किसकी तरफ से वापस आई हैं? अगर आपको नहीं बताया गया कि चीज़ें किसकी तरफ से वापस आई हैं तो बेटा आप या तो यहाँ पे कैश लिखेंगे या आप यहाँ पे डेटर्स लिखेंगे। अगर बताया गया है कि कस्टमर की तरफ से आई हैं तो फिर आप डेटर लिखेंगे, अगर नहीं बताया गया तो आप कैश भी लिख सकते हैं। देखिए जी, कहता है जी आप लिखेंगे sales return not recorded but now rectified. बेटा ये था हमारा question No 10। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम स्टूडेंट्स को इन question No 9 के question No 10 की अच्छे से समझ आ गई होगी। अगर किसी स्टूडेंट को समझ नहीं आई तो वो कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन पूछ सकता है, इंशाल्लाह उसको विद इन 24 आवर्स उसका आंसर किया जाएगा। तमाम बच्चे अपना बहुत सा ख्याल रखें, अपनी दुआओं में मुझे भी याद रखें। अल्लाह हाफिज़।